Let's do accounting process now. कैसे करते हैं हम, कैसे रिकॉर्ड करते हैं, कैसे लास्ट तक पहुंचते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है हमेशा आइडेंटिफाइंग। मतलब you have to identify first जो ट्रांजैक्शन आपके बिजनेस से रिलेट कर रही है कि नहीं। आप बिजनेस में बैठे हो, आपने रॉ मटेरियल खरीदा, आपने सप्लायर को पेमेंट दिया, वो सब बिजनेस का ट्रांजैक्शन ही है। लेकिन वहां पर अगर आपका कोई रिलेटिव आ जाता है और आप उसको पैसा दे देते हो for the help, now this is not your, your economic transaction, this is not your business transaction. तो पैसे का लेन देन दिन में बहुत होता है, पर आपको समझना पड़ेगा वो लेन देन में से बिजनेस का लेन देन कौन सा है, उस ट्रांजैक्शन को you have to record in the book. ठीक है, तो फर्स्ट आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सी ट्रांजैक्शंस को हमें लिखना है बुक के अंदर, मतलब वो आपके बिजनेस से रिलेट होनी चाहिए, measure in term of money होनी चाहिए, नहीं तो आप कैसे लिखोगे ट्रांजैक्शन बिना मेजरमेंट के। किसी ने आपको ऑर्डर दिया बट आपको पता ही नहीं है कितने का ऑर्डर दिया, कैसे लिखोगे, नहीं लिख पाओगे। तो अगेन पहले उसको मेजरमेंट भी करना है हमें मॉनेटरी टर्म में, एंड देन आइडेंटिफाई करके उसे लिखना है। अब लिखना मतलब रिकॉर्डिंग। तो सबसे पहले आप रिकॉर्ड करते हो जर्नल में। अब ये जर्नल क्या है? जर्नल जैसे आपकी रफ नोटबुक, रफ नोटबुक में सारे सब्जेक्ट्स लिख कर आ जाते हो, है ना। कोई भी अगर टीचर या कोई आपके फैमिली मेंबर देखते हैं उस बुक में तो समझ ही नहीं आता कि कौन से सब्जेक्ट की बुक है वो, है ना। सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स उसमें लिखे होते हैं, वो rough notebook. Same way journal है। जर्नल क्या है? उसके अंदर सारी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड कर दी जाती है, मॉर्निंग टिल नाइट जो भी ट्रांजैक्शन हो रही है बिजनेस में सारी ट्रांजैक्शन जर्नल में जाएगी। अच्छा, अब सोचते हैं कि टाटा, रिलायंस, ये इतनी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं तो इनका तो जर्नल एक दिन में कितनी बुक्स भरती होंगी, है ना, कितनी ट्रांजैक्शंस होती होंगी। तो अब क्या मतलब वो जर्नल बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे, इतनी सारी ट्रांजैक्शन लिखेंगे? नहीं, वी हैव अ ऑल्टरनेटिव। हम क्या करते हैं, स्पेशल पर्पस बुक भी रखते हैं, स्पेशल पर्पस बुक। अब ये क्या है? सब्सिडाइज या सब्सिडरी बुक्स भी बोलते हैं इन्हें। सब्सिडरी बुक मतलब जर्नल बनाने की बजाय हम क्या करते हैं, कुछ बुक्स रख लेते हैं जो फिक्स ट्रांजैक्शन हर एक बिजनेस में होती है। जब बिजनेस के अंदर ट्रांजैक्शन बहुत ज्यादा होती है बिग अमाउंट में, तो हम special purpose book, subsidiary books रखना प्रेफर करते हैं। जैसे परचेज बुक रखना, परचेज नाउ अगर आप परचेज कर रहे हो रॉ मटेरियल का, तो क्रेडिट पे परचेज कर रहे हो तो सीधा परचेज अकाउंट में चला जाएगा, बहुत परचेज होता है बिजनेस के अंदर। Same sale book, sales book, same आप वही सेल कर रहे हो तो सेल्स बुक बन जाएगी। Same purchase return book, sales return book, cash book, ये सारे ट्रांजैक्शन हमारे नॉर्मली होते रहते हैं, है ना। तो कैश बुक, कैश बुक्स हो गई। देन लास्ट में अगर कुछ बच जाए तो एक जर्नल प्रॉपर भी बना लेंगे। तो ये एक ऐसा सब्सिडरी बुक या स्पेशल पर्पस बुक है जिस, जिसको, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, इस जर्नल को ही डिवाइड कर रहे हैं पार्ट्स में। परचेज की सारी एंट्री एक साथ डाल दी, सेल्स की सारी एक साथ डाल दी, purchase return, sales return, cash book and journal proper. तो ये करेंगे इसको, ये आपके प्रैक्टिकली आप करोगे, इसका पूरा चैप्टर है, यू कैन अंडरस्टैंड दैट। ये किसका भी चैप्टर है, जर्नल का भी चैप्टर है, स्पेशल पर्पस का भी है। तो that all we are going to do practically. कैसे रिकॉर्ड करेंगे, बस उसको समझ रहे हैं कि पहले हम रिकॉर्ड करेंगे जर्नल में, फिर हम इसे क्लासीफाई करेंगे। क्लासीफाई मतलब अब फेयर नोटबुक में डालना है, ठीक है। अभी तक तो आपने क्या किया, रफ में डाला। रफ में डालने के बाद अब उसे फेयर करना पड़ेगा। फेयर मतलब रफ में जिस सब्जेक्ट का आपने लिखा है उस सब्जेक्ट की नोटबुक में डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे उसे बोलते हैं क्लासिफाइंग, मतलब लेजर, लेजर पोस्टिंग। आप एक लेजर, लेजर का मतलब होता है separate account for that particular thing. तो एक सेपरेट अकाउंट है, उसमें उसके ट्रांजैक्शन डालते जाओगे, ताकि कोई सप्लायर अगर आपके पास आता है और वो बोलता है कि भाई मुझे आपको कितना देना है या आपको आपसे कितना लेना है बताओ, तो उस पर्टिकुलर पर्सन का ही अकाउंट आपके हाथ में आना चाहिए, ठीक है। Classifying, that is ledger. Classify के बाद समराइजिंग। कैसे समराइज करोगे? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाकर। At the end of the year आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाओगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। अब इससे आपको पता चलेगा कि आपके कंपनी में लॉस है कि प्रॉफिट्स है। समराइजिंग, उसको समराइज किया। फिर आप एनालाइज करोगे, ठीक है। एनालाइज करोगे कि भाई कितना प्रॉफिट किस चीज़ से है, ऑपरेटिंग कितना हुआ है, मतलब टिपिकली बिजनेस से रिलेटेड कितनी ट्रांजैक्शन थी, कौन सी मेरी इन्वेस्टिंग से रिलेटेड थी, मैंने इन्वेस्टमेंट्स किए होते उससे कितना पैसा आया गया, ठीक है, कौन सी मेरी फाइनेंसिंग थी, मैंने इंटरेस्ट दिया है तो क्या वो बिजनेस से रिलेट करता है नहीं, उसको एनालाइज करोगे। थोड़ा सा उसके ऊपर सोच विचार, ब्रेनस्टॉर्मिंग किया जाएगा कि कौन सी चीज़ किससे रिलेट करती है। देन हम उसको कम्युनिकेट करेंगे टू द यूजर्स। अब बहुत सारे यूजर्स हैं, कंपनी के अंदर भी, कंपनी के बाहर भी। वो देखते हैं यूजर्स कौन-कौन से हैं जिन्हें हम कम्युनिकेट करने वाले हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन, ताकि वो भी इस का इन्फॉर्मेशन के बेस पर डिसीजन ले पाए। लेट्स सी द यूजर्स कौन-कौन से हैं, वहां पे हमारा कम्युनिकेशन पार्ट पूरा समझ आ जाएगा, ठीक है। So these are the steps याद करना है कि पहले आप आइडेंटिफाई करो, फिर रिकॉर्ड करो, क्लासिफाई करो, समराइज करो, एनालाइज करो एंड कम्युनिकेट करो। So this is accounting process. देख लो कैसे करना है, देन विल सी यूजर्स।